है डी। हेलो सुनील देवी जी, थोड़े लेट हो गए क्लास में, एक सेट कंप्लीट हो चुका है, दूसरा सेट हम शुरू करने वाले हैं। प्रथम या प्राचीन ओलंपिक कब आयोजित हुए? प्रथम या प्राचीन ओलंपिक कब आयोजित हुए? 576 ईस्वी पूर्व, 676 ईस्वी पूर्व, 776 ईस्वी पूर्व या फिर 876 ईस्वी पूर्व। तो प्रथम या फिर प्राचीन ओलंपिक कब आयोजित किए गए थे? तो याद रखिए 776 ईस्वी पूर्व। राइट आंसर है सी, और आधुनिक 1896। ओके, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लोसाने, जेनेवा, पेरिस या फिर लंदन। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर देखिए लोसाने में। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पर। पहली बार भारत ने ओलंपिक में किस वर्ष सम्मिलित हुआ था? पहली बार भारत ओलंपिक में किस वर्ष सम्मिलित हुआ था? 1920, 1928, 1940 या फिर 1965। तो भारत ने पहली बार कब यहाँ पर जो है भाग लिया था ओलंपिक के अंदर? भारत ने पहली बार ओलंपिक में किस वर्ष भाग लिया था? 1920, 1928, 1940 या फिर 1965। राइट आंसर देखिए यहाँ पर, राइट आंसर है 1928, 1928। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? 18 गज, 20 गज, 22 गज या फिर 24 गज। तो जो क्रिकेट पिच होता है उसकी लंबाई कितनी होती है? 18 गज, 20, 22 या फिर 24 गज। क्रिकेट सभी देखते होंगे, लेकिन इसका राइट आंसर कौन कौन दे पाएगा देखते हैं यहाँ पर। तो राइट आंसर है 22 गज। बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई कितने फीट होती है? बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई कितने फीट होती है? ये बैडमिंटन है, ध्यान रखना यहाँ पर। बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई कितने फीट होती है? 44 फीट, 40 फीट, 30 फीट या फिर 55 फीट। राइट आंसर क्या है यहाँ पर? तो 44 फीट, 44 फुट होती है लंबाई बैडमिंटन कोर्ट की। बॉलिंग क्रीज की लंबाई कितनी होती है? बॉलिंग क्रीज की लंबाई कितनी होती है? 5 feet 8 inch, 8 feet 8 inch, 10 feet 4 inch या फिर 9 फीट 6 इंच। जो बॉलिंग क्रीज होता है उसकी लंबाई कितनी होती है यहाँ पर बताइए, राइट आंसर क्या है? ये आपके डेली बेसिस से क्वेश्चन है, आप क्रिकेट देखते रहते हो, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आपको इस तरह से दे दिया जाता है, आप वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हो क्योंकि आपने कभी इसके बारे में पढ़ा नहीं होता, सुना नहीं होता। तो ध्यान रखा करो थोड़ा सा क्वेश्चन को कि क्वेश्चन इस तरह से भी बनकर आ सकते हैं। बॉलिंग क्रीज की लंबाई कितनी होती है? 8 फीट और 8 इंच। राइट आंसर है बी। ओलंपिक पदक विजेता प्रथम भारतीय पुरुष कौन से हैं? तो ओलंपिक पदक विजेता प्रथम भारतीय पुरुष कौन से हैं? केडी जाधव, कर्णम मल्लेश्वरी, ध्यानचंद या फिर मिल्खा सिंह। तो कौन से हैं? वो है केडी जाधव।
और काफी स्टूडेंट्स के सही आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? ओलंपिक म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? London, New York, Geneva, Mumbai. Olympic museum कहाँ पर स्थित है? लंदन, न्यूयॉर्क, जिनेवा या फिर मुंबई। राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है जिनेवा। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? जिनेवा के अंदर। प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक विजेता कौन है? प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक विजेता कौन है? लीला राव, कर्णम मल्लेश्वरी, गीता सेठी या फिर साइना नेहवाल। कौन है यहाँ पर बताइए? प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक विजेता कौन है? लीला राव, कर्णम मल्लेश्वरी, गीता सेठी, साइना नेहवाल। तो कौन है यहाँ पर? राइट आंसर देख लीजिए, कर्णम मल्लेश्वरी। तो बहुत स्टूडेंट्स का आंसर। नेक्स्ट पर देखिए यहाँ पर, भारत की ओर से प्रथम महिला खिलाड़ी ओलंपिक में सम्मिलित होने वाली कौन है? भारत की ओर से प्रथम महिला खिलाड़ी ओलंपिक में सम्मिलित होने वाली कौन सी है? साइना नेहवाल, सानिया मिर्जा, कर्णम मल्लेश्वरी या फिर लीला राव। कौन सी है? राइट आंसर बताइए। तो याद रखना दोनों क्वेश्चंस को पास पास लिख लीजिए। तो यहाँ पर जो है डी आंसर है, लीला रो जो है प्रथम महिला है जिन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, और जिन्होंने गोल्ड जिन्होंने मेडल जीता था वो है कर्णम मल्लेश्वरी। तो दोनों क्वेश्चन को आप लोग पास पास लिख लीजिए, याद रखिए क्वेश्चंस आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं। क्रिकेट के जन्मदाता किस देश को माना जाता है? क्रिकेट का जन्मदाता किस कंट्री को माना जाता है? बताइए यहाँ पर। क्रिकेट का जन्मदाता यूएसए, फ्रांस, इंग्लैंड या फिर कनाडा। तो कौन सी कंट्री को क्रिकेट का जन्मदाता कहते हैं? इंग्लैंड को। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, प्रथम एशियाई खेल का शुभंकर क्या था? प्रथम एशियाई खेल का शुभंकर क्या था? तो प्रथम जो भी है, चाहे महिला है, पुरुष है, प्रथम कोई कार है, गाड़ी है, कुछ भी प्रथम चीज है, चाहे वो भारत से हो चाहे वर्ल्ड से रिलेटेड हो, तो ये आपको याद होना चाहिए। प्रथम एशियाई खेल का शुभंकर क्या था? जंतर मंतर, भोलू, चांद या फिर तारा। क्या था प्रथम एशियाई खेल का शुभंकर क्या था यहाँ पर? राइट आंसर देख लीजिए, जंतर मंतर, ए सही उत्तर है। और ऐसे क्वेश्चन मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जनरल हर एग्जाम में नहीं आते, लेकिन किसी एग्जाम में आएंगे तो 2-3 क्वेश्चन इकट्ठे ही आ जाएंगे, और अगर आपको याद हुए तो फिर आपके 3 नंबर एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे और आप दूसरों से अलग दिखेंगे और आप मेरिट में आसानी से पहुंच जाएंगे। अगर नहीं आपको पता होंगे तो फिर वो तुक्के मारेंगे, सही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो ऐसे क्वेश्चंस को याद कर लीजिए, ये कभी ना कभी पूछ लिए जाते हैं। आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता किसे माना जाता है? आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता किसे माना जाता है? GK Johnson, DK Karve, पियर डी कुबर्तिन या फिर जिमी कार्टर को। तो आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता किसे माना जाता है? राइट आंसर देख लीजिए, पियरे डी कुबर्तिन को। राइट आंसर है सी। नाम याद रख लीजिए, थोड़ा सा अटपटा नाम है लेकिन 2 या 3 बार पढ़ेंगे। ऐसे नाम याद करने का यही तरीका है। नाम को आप एक बार लिख लो, क्वेश्चन के सामने लिखो आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता, सामने लिखो पियरे डी कुबर्तिन और उसको 2 या 3 बार बोलो। 2-3 बार बोलने से आपको नाम थोड़ा सा फैमिलियर हो जाएगा, याद होने लग जाएगा। फिर आप एक वीक बाद जब रिविजन करेंगे तो आसानी से याद रह जाएगा। ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? 2 वर्ष, 4 वर्ष, 5 या फिर 6 वर्ष? बताइए 15th question का क्या आंसर है। ऑप्शन दे देता हूँ यहाँ पर मैं, 2 वर्ष, 4 वर्ष, 5 या फिर 6। तो क्या इसका सही उत्तर रहेगा बता दीजिए मुझे फटाफट। तो आपको पता होगा ओलंपिक हमेशा 4 साल बाद होते हैं। राइट आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वेरी गुड उषा रानी, ऐसे ही आप लिख के प्रैक्टिस कर सकते हो। तो किया करो प्रैक्टिस, बोलता हूँ उसको फॉलो किया करो, फॉलो करोगे तो आपका बेनिफिट जरूर होगा। एक दिवसीय क्रिकेट का प्रथम मैच किन दो देशों के बीच में खेला गया? अब ये तो आपको पता लग गया कि जो क्रिकेट मैच का किसको जन्मदाता किसको बोलते हैं, इंग्लैंड को। अब एक दिवसीय क्रिकेट का प्रथम मैच किन दो देशों के बीच में खेला गया? भारत एवं England, Australia Sri Lanka, England Australia, Australia एवं वेस्ट इंडीज। तो थोड़ा सा आप ये भी कर सकते हो कि इंग्लैंड ने मतलब इंग्लैंड में खोज हुई तो इंग्लैंड तो जरूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए कौन सा, दो ऑप्शन में इंग्लैंड है तो वो दो ऑप्शन देख लीजिए, इंग्लैंड ए और सी में है तो राइट आंसर क्या है, इंग्लैंड व ऑस्ट्रेलिया, राइट आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन थे? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन थे? के के विडल, जगमोहन डालमिया, कपिल देव, विशन सिंह बेदी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर क्या है, जगमोहन डालमिया। ये अब भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ। प्रथम एशियाई खेल पहली बार किस स्थान पर आयोजित किए गए थे? तो अब हमारे यहाँ पर जो एशियाई खेलों की बात की जा रही है तो पहले एशियाई खेल कहाँ पर आयोजित किए गए थे? कोलंबो, बीजिंग, नई दिल्ली, टोक्यो। तो प्रथम एशियाई खेल पहली बार किस स्थान पर आयोजित किए गए थे? कोलंबो, बीजिंग, नई दिल्ली, टोक्यो। कहाँ पर आयोजित किए गए थे? नई दिल्ली में, ठीक है, याद रखना। क्रिकेट बॉल का वजन कितना होता है? क्रिकेट बॉल का वजन कितना होता है? 5.5 से 5.75 औंस, 4.4 से 4.75, 3.3 से 4.50, 6.5 से 5.5। तो क्रिकेट बॉल का वजन कितना होता है? ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड एग्जाम में एक क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। कई बार वो क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से मिला के दे देता है और कई बार क्वेश्चन आपको जो है स्पोर्ट्स से जो क्वेश्चन होते हैं वो ओरिजिनल क्वेश्चन में से बहुत पूछ लिए जाते हैं, स्टैटिक जीके में से पूछ लिए जाते हैं। तो क्रिकेट बॉल का वजन कितना होता है, किसी को पता है बता दीजिए, नहीं तो याद रख लीजिए 5.5 से 5.75 औंस के बीच में। राइट आंसर है ए। नेक्स्ट, प्रथम विश्व कप क्रिकेट 1975 में भारत टीम के कप्तान कौन से? तो प्रथम विश्व कप क्रिकेट में भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? सुनील गावस्कर, रवि शास्त्री, विशन सिंह देवी, एस वेंकट राघवन। कौन थे? जब 1975 में विश्व कप का खेला गया क्रिकेट का, तब हमारी भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? कौन थे? S Venkat Raghavan. Right answer है डी। टेस्ट क्रिकेट में सभी 10 विकेट लेने वाला प्रथम खिलाड़ी कौन है? टेस्ट क्रिकेट में सभी 10 विकेट लेने वाला प्रथम खिलाड़ी कौन है? Jim Laker, Chetan Sharma, Shoaib Akhtar, Shane Warne. तो कौन है वो? तो है जिम लेकर। राइट आंसर है जिम लेकर। तो इन्होंने 10 के 10 विकेट टेस्ट में लिए थे। प्रथम राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 1930 में कहां पर किया गया था? तो ये राष्ट्रमंडल जो है कॉमनवेल्थ गेम्स को बोलते हैं, राष्ट्रमंडल गेम, कॉमनवेल्थ गेम्स राष्ट्रमंडल खेल होते हैं। तो इनका आयोजन सबसे पहले 1930 में किया गया था। और कहां पर किया गया था? भारत, इंग्लैंड, हैमिल्टन कनाडा या फिर चीन के अंदर। तो इनका कहां पर किया गया था आयोजन? हैमिल्टन कनाडा में। राइट आंसर है सी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये आप जरूर याद रखना।